आज हम <clears throat> expression editor के थ्रू ही <clears throat> steerings करते हैं। मान लो हमारे पास दो टायर्स हैं, मैं चाहता हूँ इस स्टीयरिंग को घुमाए तो दोनों टायर भी घूमे। तो पहले तीनों को फ्रिज कर देना, फ्रिज फॉर इनिशियल वैल्यू। मैं चाहता हूँ ये 45 और -45 से ज़्यादा रोटेट ना हो, वाई एक्सिस में, रोटेट वाई में। तो लिमिट लगा देते हैं, लिमिट 45 टू -45 हो गया। Then <clears throat> short name दे देते हैं like S, T1 and T2। <clears throat> Open expression editor, type expression T1 dot rotate y equal to s dot rotate y। अब देखते हैं, देखो ये टायर रोटेट हो रहा है। तो इसी एक्सप्रेशन को कॉपी करके T2 कर दो, तो दोनों टायर इकट्ठे रोटेट होने चालू हो जाएंगे। Any doubts? ये हो गया स्टीयरिंग्स। अब करते हैं हम एक बॉक्स लगा देते हैं टायर के ऊपर, फ्रिज कर दो इसको भी, और टायरों की कॉपी। टायर पिंक है, इसका मतलब कि ये बाइंड है। देखो 4 प्रेस करने पे पिंक आ रहे हैं, मतलब ये आपस में रिलेशन में है। तो आप इसको रोटेट करोगे तो वो जो बाइंड अप है अभी भी चल रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि ये वाला बॉक्स आगे बढ़ाऊँ जेड एक्सिस में, तो टायर भी रोटेट हो एक्स एक्सिस में।
तो इसे नाम दो बॉक्स। अब हमें एक और एक्सप्रेशन लिखना है। अब हमें इसके ट्रांसलेट जेड को इसको रोटेट एक्स के साथ लिखना है। तो लिखो T1 dot rotate, T1 dot rotate x था ना, इक्वल टू जेड था, बॉक्स डॉट रोटेट एक्स ही था, जेड ट्रांसलेट था।
सर Z था। मेरा सर जेड बोला।
अब देखो टायर रोटेट हो रहा है और बॉक्स को ले आने पे वो ठीक हो रहा है, आगे होना चाहिए, थोड़ी स्पीड कम है तो मैं स्पीड बढ़ा देता हूँ। और टायर ना साथ जाने चाहिए, तो चारों टायरों को सेलेक्ट करना, आफ्टर that box को सेलेक्ट करना, press P, P for parent. अब वो उसके चाइल्ड हो गए, अब साथ जाएगा। देखो बॉक्स आगे बढ़ रहा है तो टायर भी आगे बढ़ रहा है। थोड़ी स्पीड और बढ़ा दो, समझ आ रहा है? अब यही लाइनों को चार बार लिख दोगे तो चारों टायर चल पड़ेंगे बिना पेट्रोल के। चल रहे हैं। स्टीयरिंग को इसका चाइल्ड बना दो और यहाँ पे ये रोटेट भी हो सकता है। समझ आया? तो क्या करो, आज इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करो। हम नेक्स्ट सेशन में एक हमारी मॉडल की भी कार उठाएंगे, उसके टायर्स, उसका स्टीयरिंग, उसके वाइपर्स, डोर्स सब रिग कर देंगे इसी सेम टेक्निक से। ठीक है, तो ये बेसिक था, इस बेसिक को क्लियर करो।